मेरठ के बाद अब गाजियाबाद में भी नान बनाने वाले कारीगर का रोटियों पर थूकने का वीडियो सामने आया है। आरोपी का वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। इस मामले के संज्ञान में आते ही पुलिस हरकत में आ गई। पुलिस ने आरोपी की पहचान कर उसे गिरफ्तार किया और जेल भेज दिया है। आपको बता दें कि यह मामला गाजियाबाद के भोजपुर थाना क्षेत्र इलाके का है, जहां बीते गुरुवार को गांव के एक स्कूल परिसर में एक सगाई समारोह का आयोजन किया गया था। इसमें सगाई का खाना बना रहा कारीगर रोटियों में थूक लगाकर नान बनाता नजर आ रहा है। लोगों ने Twitter पर प्रधानमंत्री मोदी और सीएम योगी को भी इस पूरे मामले में शिकायत की। इसके बाद पुलिस ने आरोपी की पहचान कर उसे गिरफ्तार किया और फिर जेल भेजा। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार कारीगर का नाम मोहसिन है, जो कि मुरादनगर इलाके का रहने वाला है। वायरल वीडियो में नजर आ रहा है कि खाना बनाने वाला कारीगर और उसका साथी तंदूर पर नान बना रहे हैं। नान बना रहा एक कारीगर प्रत्येक नान बनाने के दौरान उस पर थूक रहा है। इस दौरान किसी शख्स ने उनका वीडियो बना लिया। वीडियो वायरल होने के बाद समारोह के आयोजकों से मिली तहरीर के आधार पर मुकदमा दर्ज कर आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है। एसपी इराज राजा का कहना है कि सोशल मीडिया के जरिए एक शख्स ने गाजियाबाद पुलिस को एक सगाई समारोह में थूक लगाकर नान बनाने की घटना की जानकारी दी, जिस पर आरोपी को गिरफ्तार किया गया है। इस मामले में आरोपी के खिलाफ महामारी एक्ट सहित कई अलग अलग धाराओं में मुकदमा दर्ज किया गया है।